दोस्तों आज के वीडियो में हम सीखने वाले हैं बिजी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर में हम परचेज वाउचर की एंट्री किस प्रकार करते हैं और सारे हम लेजर और स्टॉक आइटम को शॉर्टकट तरीके से किस प्रकार क्रिएट करेंगे। शॉर्टकट यानी कि जब हम बिजी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर में परचेज इनवॉइस की एंट्री अगर हम कर रहे हैं तो परचेज वाउचर पर रहते हुए हमें किस तरीके से शॉर्टकट लेजर क्रिएट करना है और किस तरीके से हमें स्टॉक आइटम को क्रिएट करना है। तो दोस्तों हमारे पास है ये बिजनेस का एक ओरिजिनल वाउचर और इसी वाउचर के थ्रू हम परचेज एंट्री करना सीखेंगे। तो दोस्तों कई बार होता है ऐसा भी, जब आप किसी कंपनी में इंटरव्यू के लिए जाती हो तो वहां पर आपसे एक बात बोली जाती है कि आप हमें इस इनवॉइस के थ्रू सॉफ्टवेयर में परचेज वाउचर की एंट्री करके बताओ और आपको सब कुछ है जो शॉर्टकट ही क्रिएट करना है, यहाँ तक कि लेजर स्टॉक आइटम टैक्सेशन की सब कुछ डिटेल आपको शॉर्टकट ही क्रिएट करनी है। तो दोस्तों आपने जब किसी इंस्टीट्यूट पे जाके बिजी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर को सीखते हो तो वहां पर आप डमी एंट्री जरूर कर लेते हो बुक्स को देख के या किसी नोट्स को देख के, लेकिन हमें सीखना है भी हम प्रैक्टिकल तरीके से जब किसी कंपनी में अकाउंटिंग मेंटेन करी जाती है तो वहां पर इनवॉइस मेंटेन करने का तरीका कैसा होता है। तो आज की वीडियो में हम ये सारी बातें प्रैक्टिकली सीखने वाले हैं, तो इसलिए इस वीडियो को आप शुरू से लेकर एंड तक कंप्लीट देखिएगा। अगर आप एक नए अकाउंटेंट हो और अगर आप जस्ट आप किसी कंपनी में अभी जॉब के लिए आपने अप्लाई किए तो इस वीडियो को आप तो बिल्कुल भी मिस मत करना। तो एक आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट भी है, वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो जरूर लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करना। चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कीजिए, साथ में नोटिफिकेशन बेल को ऑन कीजिए ताकि हमारे आने वाले कोई भी वीडियो आप मिस ना करें। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मोहन सुतार और आप सभी दोस्तों का हमारे यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो दोस्तों हम बात करने वाले बिजी सॉफ्टवेयर का रिलीज है जो 21 और इसका जो वर्जन है जो 21 है और इसकी जो रिलीज है वो 3.6 की है। और बिजी सॉफ्टवेयर में कंपनी ऑलरेडी क्रिएट है और हम डायरेक्टली परचेज इनवॉइस पे जाके इसकी एंट्री करना सीखेंगे। तो परचेज इनवॉइस की एंट्री करने के लिए आपको यहाँ पर इस मेन्यू के ट्रांजैक्शन मेन्यू पर आना है और उसके बाद में आपको परचेज पे आना है और परचेज के बाद में ऐड पर क्लिक करना है। और उसके बाद में हम आगे इस परचेज वाउचर पे आप यहाँ देख सकते हो ऐड परचेज वाउचर यानी कि हमें नया वाउचर क्रिएट करना है। सीरीज हमारी मेन रहेगी। अब डेट, अब डेट हमें कौन सी लगानी है, जो डेट हमारे वाउचर पर है। वाउचर की जो डेट है वो 10 जून 2021 की है, तो हमें 10 जून 2021 यानी कि 10 6 21। उसके बाद में वाउचर नंबर। अब वाउचर नंबर जो इनवॉइस का नंबर होता है वो हमारा वाउचर नंबर होता है। जैसा कि ये इनवॉइस नंबर हो गया, बिल नंबर हो गया, हम इनको वाउचर नंबर बोलते हैं। तो जैसे B T C five four seven, तो ये हम एज it is हमें लिखना पड़ेगा 547। और उसके बाद में परचेज टाइप। अब परचेज टाइप में आपसे दो कुछ बातें आपसे पूछ रहे हैं, अभी आपकी लोकल की परचेज है या फिर आपकी आउट ऑफ स्टेट की परचेज है। अगर आपके आउट ऑफ स्टेट की परचेज है तो आप इसमें से जो सबसे पहले आई जो लगे हुए हैं इसमें मतलब आई जी एस टी, तो आई को सिलेक्ट करना है। अगर आपकी लोकल की परचेज है तो आप एल यूज करोगे तो आपकी सारे लोकल की परचेज पूछे। अब लोकल में भी आपसे काफ़ी सारे आ रही है इसके अंदर ऑप्शन, जैसे लोकल जीएसटी 12%, 18%, 28%, exempt, item wise, multi rate, कौन सा सेलेक्ट करें। तो दोस्तों अगर आपके इनवॉइस में अगर मल्टी टाइप की परचेज है, जैसे मल्टी टाइप का परचेज का मतलब जी अलग अलग टैक्स परसेंटेज वाइज, इसमें जीएसटी आपकी टैक्स फ्री की परचेज भी हो सकती है, जीएसटी 5% की भी हो सकती है, 12% भी हो सकती है, 18% भी हो सकती है या फिर 28% भी हो सकती है। यानी कि अगर एक इनवॉइस में अगर अलग अलग परसेंटेज की परचेज है तो हम उसको बोलते हैं मल्टी टैक्स परचेज। तो अब मल्टी टैक्स परचेज में भी आपके सामने दो ऑप्शन आपको दिखाई देंगे यहाँ पर, आइटम वाइज और मल्टी रेट। तो आप दोनों में से कोई भी सिलेक्ट कर सकते हो। तो हम कर लेंगे यहाँ पे आइटम वाइज को, और आइटम उसके बाद में पार्टी का नेम। अब पार्टी का नेम हमें कौन सा सिलेक्ट करना है, जिस पार्टी से हमने गुड्स को परचेज किया है, और किससे परचेज किया है, भावना ट्रेडिंग कंपनी से, यानी कि ये हमारे सप्लायर है, तो भावना ट्रेडिंग कंपनी का हमें लेजर क्रिएट करना है। अभी आप देख रहे हो यहाँ पर भावना ट्रेडिंग कंपनी का नाम जो है नहीं आ रहा है, तो हमें शॉर्टकट यहाँ पे लेजर क्रिएट करना है। तो शॉर्टकट लेजर क्रिएट करने की कमांड है F3, ओनली F3 आपको यूज करना है, कोई एल्ट या कंट्रोल आपको यूज नहीं करना है। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर F3 add master, तो हम F3 को यूज करेंगे। जैसे हम F3 use करेंगे तो हमारे पास आ गया एड अकाउंट मास्टर। अब यहाँ पर हमें उस सप्लायर का नाम हमें देना है, भावना ट्रेडिंग कंपनी, और लेजर हमने क्रिएट कर लिया। अब ग्रुप हम रखेंगे सन्ड्री क्रेडिटर में, और उसके बाद में एड्रेस की डिटेल सारी हमें फिलअप करनी है। अब एड्रेस की डिटेल कौन सा, जो इनवॉइस पे ऑलरेडी इनके प्रिंट होके आता है, जैसे शॉप नंबर 50 मेन मार्केट श्री गंगानगर, तो ये एच टी जी हम इनको इन्फॉर्मेशन है यहाँ पे एड्रेस में लिख देंगे। और उसके बाद में कंट्री इंडिया, स्टेट राजस्थान है। अब स्टेट का कैसे पता चलेगा, क्योंकि जो भी जीएसटी नंबर रहेगा उसके आगे जो डिजिट रहेगी, सेकंड दो फर्स्ट दो डिजिट है जो, वो इनके स्टेट के कोड की पहचान होती है। जैसे जीरो एट है तो जीरो एट राजस्थान का कोड होता है, तो हम इस कोड को देख के भी हम देख सकते हैं कि राजस्थान है। तो आप यहाँ से भी पता लगा सकते हो, जैसे कि यहाँ पे कोड जीरो एट, जैसे यहाँ पे राजस्थान सेलेक्ट किया हुआ है तो यहाँ पर जीरो एट आ गया। अगर यहाँ से मैं कोई सिलेक्ट चेंज करता हूँ, जैसे मान लीजिए मैंने यहाँ पर उत्तर प्रदेश कर दिया, तो जैसे मैंने उत्तर प्रदेश किया तो आप यहाँ पे इसका जो कोड है जो जीरो नौ है, तो आपको यहाँ से भी पता चल जाएगा।
तो हम यहाँ से सेलेक्ट करेंगे वापस राजस्थान को, और ये टाइप ऑफ डीलर, अब ये रजिस्टर्ड टाइप है डीलर, तो अब रजिस्टर्ड का कैसे पता चला, क्योंकि जो हमारे पास इनवॉइस आया है उसके अंदर ये जीएसटी हमारे पास लग के आई है, तो जीएसटी लग के आई तो इसका मतलब ये पार्टी रजिस्टर्ड ही है, यानी कि रेगुलर पार्टी है। अब रिटर्न फाइलिंग का हमें नहीं पता, अभी ये क्वार्टरली रिटर्न फाइल करते हैं या मंथली करते हैं, तो आप इसको नोट डाउन पे करके रख सकते हो। अब यहाँ पर हमें जीएसटी नंबर देना होगा जो हमारे सप्लायर के जीएसटी नंबर है, तो ये पंद्रह डिजिट के जो हमारे जीएसटी नंबर है उनको हम यहाँ पर फिलअप कर देंगे। ये डमी है तो इसलिए एक बार इसको वेरीफाई के लिए बोल रहे हैं। अब उसके बाद में मोबाइल नंबर वगैरह ये सारा कॉन्टैक्ट पर्सन की डिटेल वगैरह सारी हम अच्छी तरीके से फिलअप कर सकते हैं। तो हम इसको करते हैं सेव और यस। अब उसके बाद में जो हमारा मटेरियल सेंटर है वो मेन स्टोर से रहेगा, और उसके बाद में आईटीसी एलिजिबिलिटी जो हमारी रहेगी वो रहेगी इनपुट गुड्स एंड सर्विस, जो फर्स्ट ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। और उसके बाद में अगर हमारे कोई नरेशन यहाँ पर इस इनवॉइस से संबंधित कोई रिमार्क्स है, कोई टिप्पणी, कोई नरेशन डिटेल्स हमें अगर कोई लिखनी हो तो हम नरेशन में लिख सकते हैं। तो अब आई बात स्टॉक आइटम की, तो स्टॉक आइटम जो हमारे पास है इस इनवॉइस में processor Intel core i three four one five zero का, तो हमें अब स्टॉक आइटम आप देख रहे हो हमारे पास कोई भी स्टॉक आइटम नहीं है, तो हम स्टॉक आइटम को क्रिएट करने के लिए भी हम शॉर्टकट एफ थ्री का यूज़ करेंगे। और एफ थ्री करने के बाद में जो हमारे पास परचेज इनवॉइस के अंदर स्टॉक आइटम का जो नाम लिखा हुआ है हम स्पेशल उसी को ही नाम पूरा यहाँ पर लिखेंगे I three four one five zero का, ताकि आपको अच्छी तरीके से जब स्टॉक मेंटेन करो तो कोई प्रॉब्लम ना आए। अब उसके बाद में ग्रुप रहेगा। अब ग्रुप आप अपने बिजनेस के अकॉर्डिंग यहाँ पे हम ग्रुप क्रिएट कर सकते हैं। जैसा कि अब आपका ये प्रोसेसर है यानी कि कंप्यूटर्स का रॉ मटेरियल है, तो यहाँ पर आप ये लिख सकते हो कंप्यूटर रॉ मटेरियल या कंप्यूटर पार्ट्स भी लिख सकते हो आप, जो आप अपने अकॉर्डिंग सुविधा, ताकि आपको जब स्टॉक मेंटेन करो तो आपको कोई ज़्यादा दिक्कत ना आए। तो आप इसके साथ परसेंटेज भी लिख सकते हो। हालांकि इसका कोई अकाउंटिंग पे इफेक्ट नहीं पड़ेगा, बट ये आपकी एक फैसिलिटी के लिए है। और उसके बाद यूनिट, यूनिट हम इसको पीस में रखेंगे। और इसके बाद टैक्स कैटेगरी जीएसटी अठारह परसेंट का ये प्रोडक्ट है। और उसके बाद में एचएसएन कोड, तो एचएसएन कोड भी हम यहाँ पर दे देंगे एट फोर सेवन वन। और उसके बाद में सेल प्राइस वगैरह, परचेज प्राइस वगैरह, अब ये यहाँ पर आपको फिक्स करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि कोई भी स्टॉक आइटम होती है उसका जो रेट है वो कोई फिक्स नहीं होता, रेट है जो अप डाउन होते रहते हैं, तो आप इसको स्किप कर सकते हो। और उसके बाद में अब आपके सामने ये डिटेल आएगी, ये आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है भी आपकी जो डिटेल्स है यहाँ पे डिफॉल्ट यूनिट सेल्स की है, परचेज की, इनवॉइस की, तो ये बाय डिफॉल्ट क्या होता है, परचेज के लेजर में ये एंट्री है जो चली जाती है, क्योंकि अब आपके पास मल्टी टैक्स रेट की परचेज है, जीएसटी बारह परसेंट वाला भी परचेज है, जीएसटी अठारह परसेंट का भी है। अगर आपने एक कॉमन लेजर बना दिया परचेज का, तो आपको उनको अलग अलग रिकनसाइल करना काफ़ी मुश्किल हो जाएगा बाद में जब आप इसकी ट्रेडिंग काउंट क्रिएट करोगे। तो इसलिए बेटर आप यही है अभी इनका परचेज काउंट है जो एक सेपरेट जीएसटी अठारह परसेंट के लिए अलग बना दें और जीएसटी बारह परसेंट की परचेज के लिए हम अलग से क्रिएट करेंगे।
तो परचेज अकाउंट का हमें लेजर क्रिएट करने के लिए शॉर्टकट हम सबसे पहले हम यहाँ पे इसको करेंगे स्पेसिफाई हेयर और उसके बाद में यहाँ से एफ थ्री को हम परचेज का एक नया लेजर क्रिएट कर देंगे। अब इसका लेजर क्रिएट करने का बेनिफिट क्या मिलेगा, ये हम परचेज की एंट्री जब फाइनल कर लेंगे और उसके बाद में जब हम प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को देखेंगे तब आपको अच्छी तरीके से पता चलेगा। इसलिए आप इस वीडियो को एंड तक कंप्लीट देखिएगा। पे कंप्यूटर पार्ट्स या यूँ लिख सकते हैं भी GST eighty percent computer parts purchase, और अंडर में ये रहेगा हमारा परचेज अकाउंट का, और बाकी इन्फॉर्मेशन हमें डिटेल देने की जरूरत नहीं है, सीधा सेव कर देंगे और इसको भी यहाँ से करेंगे सेव। अगर आप इसको डिस्काउंट वगैरह या कोई परचेज डिस्काउंट, सेल डिस्काउंट इस स्टॉक आइटम पर आप देना चाहते हो तो दे सकते हो। अब स्टॉक आइटम का जो डिस्काउंट है वो भी कोई फिक्स नहीं होता, ये भी आपका हर मंथ या डे टू डे चेंज होता रहता है, तो आप इनको भी यहाँ पर जीरो रख सकते हो। आप ऑन the spot जब परचेज या सेल की एंट्री कर रहे हो तब आप इसके अंदर दे सकते हो। और इस आइटम के अगर स्पेशल हमें कोई डिस्क्रिप्शन अगर लिखनी हो तो हम आइटम की डिस्क्रिप्शन में भी यहाँ पे इसकी डिटेल्स के बारे में लिख सकते हैं भी ये बहुत अच्छा प्रोडक्ट है, ये रिटर्नेबल प्रोडक्ट है या रिटर्नेबल नहीं है, इसकी क्या वारंटी है, क्या क्लेम की है या क्या कोई टर्म एंड कंडीशन है स्टॉक आइटम की, तो सब कुछ कोई भी डिटेल्स अगर हो तो हम इसकी आइटम की डिस्क्रिप्शन में इसके बारे में लिख सकते हैं। यस करेंगे और उसके बाद में इसकी क्वांटिटी की डिटेल है जो जो चार पीस हैं। और उसके बाद में अब यहाँ पर देख रहे हो इनका जो रेट आ रहा है टैक्सेबल रेट है वो छः हज़ार दो सौ अट्ठाईस रुपये और इक्यासी पैसे का है। तो ये रेट हमें अब डालना पड़ेगा प्राइस में छः हज़ार दो सौ अट्ठाईस रुपये और एटी वन पैसा। तो इस हिसाब से आपकी जो फाइनल अमाउंट है यहाँ पर आपको बना के दे देगा उनतीस हज़ार तीन सौ निन्यानवे, यानी कि अगर हम उनतीस हज़ार चार सौ रुपये दो पैसे इसका राउंड ऑफ हो जाएगा, तो आप उनतीस हज़ार चार सौ रुपये हम इसको यहीं कर देंगे ताकि हमें बाद में राउंड ऑफ करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। उनतीस हज़ार चार सौ। और उसके बाद में जो सेकंड स्टॉक आइटम है वो हमारा मदरबोर्ड है, ये एसुस का, और ये इसका मॉडल नंबर साथ में है, तो इसके स्टॉक आइटम एफ थ्री के साथ हम शॉर्टकट यूज़ करेंगे। और उसके बाद में एज इट इज नाम जो हमारे परचेज इनवॉइस में लग के आया हुआ है वो हम यहाँ पर टाइप कर देंगे। और उसके बाद ये भी कंप्यूटर पार्ट्स हमारा जीएसटी बारह परसेंट का मटेरियल है, कंप्यूटर्स रॉ मटेरियल जीएसटी बारह परसेंट। और इसका जो अंडर ग्रुप है वो हमारा जर्नल में रहेगा। ग्रुप के अंडर हमें ग्रुप क्रिएट करने की ज़रूरत नहीं है, इसमें रखेंगे। और उसके बाद में टैक्स ऐड करिए, जीएसटी बारह परसेंट का प्रोडक्ट है, एचएसएन कोड हम यहाँ पर दे देंगे इसका इनवॉइस में जो है हमारे पास है। और उसके बाद में यहाँ पर इसकी डिटेल भी देने की ज़रूरत नहीं है। और परचेज काउंट में हम यहाँ पर स्पेसिफाई हेयर करके और एफ थ्री हम यूज़ करेंगे। और उसके बाद में हम जीएसटी बारह परसेंट कंप्यूटर पार्ट्स परचेज का एक लेजर क्रिएट कर देंगे।
परचेज अकाउंट, और हमने एफ, अगर आपको यहाँ से शॉर्टकट अगर सेव करना हो तो हम एफ टू का यूज़ कर सकते हैं इस विंडो को सेव करने के लिए। और इस वाउचर विंडो के हम सेव करेंगे। क्वांटिटी इसकी भी चार पीस है और इसका जो टैक्सेबल रेट है वो सैंतीस सौ तिरसठ रुपये और थर्टी नाइन पैसा है। तो अब इसका भी जो फाइनली फिगर जो बढ़ने वाली है वो सोलह हज़ार आठ सौ साठ रुपये बनने वाली है। तो हम यहाँ से इसको पूरा कर देंगे। ये हमारी दोनों स्टॉक आइटम क्रिएट हो गई है। अब इनवॉइस की जो वैल्यू है नेट जीएसटी लगने के बाद में वो छियालीस हज़ार दो सौ साठ रुपये है और आप इस पीजी सॉफ्टवेयर में देख रहे हो इसकी जो वैल्यू है वो छियालीस हज़ार दो सौ साठ रुपये की बन चुकी है। अगर इसके समरी की अगर हम बात करें तो ये सारी समरी आपको यहाँ पर मिल जाएगी। फिर टोटल टैक्सेबल वैल्यू कितनी बनी है, इसका सी जी एस टी टैक्स कितना बना है और इसका एस जी एस टी टैक्स कितना बना है। और इस वाउचर को अगर हम यहीं पे शॉर्टकट तरीके से सेव करना हो तो हम एफ टू का यूज़ कर सकते हैं। जैसे आप एफ टू यूज़ करते जाओगे तो आपकी कुछ विंडो है जो आगे टैब पे चलती जाएगी, क्योंकि ये सारी इन्फॉर्मेशन सेव अब हो चुकी है। अब हम बात करते हैं भी जो हमने परचेज के लेजर जो क्रिएट किए थे उनका इफेक्ट हमारे ट्रेडिंग अकाउंट पे कैसे पड़ता है। तो इसके लिए हम डिस्प्ले पर जाएंगे, फाइनल रिजल्ट पर जाएंगे और प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को सिलेक्ट करेंगे। हॉरिजॉन्टल हम वर्जन इसका देख लेंगे और इसकी जो पीरियड हम वो यहाँ से चेंज करके देख लेंगे। तो अभी आप देख रहे हो यहाँ पे जो परचेज है आपको केवल ये टोटल परचेज की वैल्यू दिखा रहा है उनतालीस हज़ार नौ सौ अड़सठ रुपये और अस्सी पैसे। अगर हम इसको ग्रुप वाइज देखना चाहें तो हम वापस बैक आएंगे और आपको इसके अंदर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। आप चाहो तो इन दोनों ऑप्शन को यस कर सकते हो। अपडेट क्लोजिंग स्टॉक, इसको तो आपको यस करना ही है। उसके बाद में show second level group details, आपको इस ऑप्शन को यस करना है और इसको हम ओके करेंगे एफ टू से। तो अभी आप देख रहे हो जैसे हमने इसकी डिटेल को सेंड किया तो ये कंप्यूटर जीएसटी बारह परसेंट परचेज और अठारह परसेंट की जो डिटेल है वो अलग अलग शो हो गई है। तो जो हमने परचेज के जो लेजर क्रिएट किए थे हमने इसलिए किए थे ताकि हमारी जो ये डिटेल्स है वो अलग अलग शो होती रहे। अगर हमने कॉमन परचेज की डिटेल अगर हम बना देते, यानी कि ये लेजर अगर हम नहीं क्रिएट करते, तो हमारे पास जो भी हम अगर प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में या कि हम ट्रेडिंग अकाउंट में जो हमारी परचेज जो हमें शो होती है तो वो हमें टोटल ये नेट अमाउंट इतना ही शो होता। तो इसका हमें बाइफिकेशन अगर करना पड़ जाता भी इसमें से बारह परसेंट की परचेज कितनी है, अठारह की कितनी है, पाँच की एग्जाम की कितनी है, तो बहुत मुश्किल काम हो जाता। तो इसलिए हमने ये अलग अलग परचेज के लेजर है जो क्रिएट यहाँ पर कर दिए हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो आपको कैसी लगी आप हमें कमेंट करके जरूर बताना। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो, नॉलेजेबल लगी हो, तो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक देके जरूर जाना। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ।